Hello anime fans, welcome to manhwa prime. ये है Doomsday hunter का एक और नया episode. Now let's begin. Episode में देखते हैं शेन और सिया वापस से बहुआ सेट के अंदर पहुंच चुके हैं। वो वहां पर बहुआ सेट के सारे डिस्पल्स और मास्टर साथ मिलकर अपनी जीत को सेलिब्रेट कर रहे हैं। यंग टियान खुश होते हुए शेन से कहता है, शेन बहुत अच्छे, इस कंपटीशन के अंदर फर्स्ट प्लेस पर आकर तुमने हमारे हुनर को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है। लियोन कहता है, तुम्हें इसके अंदर फर्स्ट प्लेस पर आने के लिए कुछ करना ही नहीं पड़ता, अगर वहाँ पर तुम एक बार मेरा नाम बता देते तो वो ऐसे ही तुम्हें फर्स्ट प्लेस पर डाल देते। इसी समय सिया फ्लावर गॉडेस को वो तिलिस्मान दिखाने लगती है और उसे कहती है, देखो यहाँ देखो। फ्लावर गॉडेस सिया से पूछती है, ये क्या है? अब सिया को तो पता नहीं होता ये क्या है। सिया कह देती है, ये मुझे थर्ड ब्रदर ने दिया है। लियोन कहता है, देखने में ही ऐसा लग रहा है ये हेवनली मास्टर का तिलिस्मान है, बहुत ज़्यादा कीमती है ये, तुम्हें ये कैसे मिला? शेन कहता है, कोई बेवकूफ़ था जिसने सिया को परेशान करने की कोशिश की थी, मैंने उससे उसका ही तिलिस्मान छीन लिया। ये सुनते ही लियो बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है। वो जल्दी से अपनी तलवार निकाल लेता है और शेन से पूछने लगता है, बताओ कौन है वो जिसने सिया को परेशान किया, हम अभी जाकर उसे मार देंगे, तुम बस मुझे उसका नाम बताओ, बाकी मैं देख लूंगा। शेन कहता है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, मेरे को उसका नाम तो नहीं पता है, लेकिन मैंने उसे मार दिया है, उसने जो किया था उसकी सजा उसे मिल गई है। ये सुनकर लियोन थोड़ा शांत हो जाता है और शेन से कहता है, बहुत अच्छे, उसके साथ में तुम्हें बिल्कुल ऐसा ही करना चाहिए था। वैसे ही तिलिस्मान, इसको देखकर मुझे पता चल रहा है ये तिलिस्मान ऑन फीनिक्स है, यानी कि इसका मतलब जिसके पास में ये तिलिस्मान था वो क्योंग युआन सेक्ट से बिलोंग करता है। ये कहने के बाद में लियोन और शेन दोनों एक दूसरे को बहुत ज़्यादा सीरियसली देखने लगते हैं और फिर इसके बाद में वो दोनों एक साथ हंसते हैं और कहते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है, कोई भी हो। तभी फ्लावर गॉडेस शेन से कहती है, शेन अब तुम्हारी बारी आ गई है बहुआ सेक्ट के एग्जामिनर बनने की। अब से थोड़े टाइम तक बहुआ सेक्ट के अंदर जो भी नए डिसिपल्स आएंगे उन सभी का एग्जाम सबसे पहले तुम लोगे, तुम्हारे सिलेक्ट करने के बाद ही कोई बहुआ सेक्ट का डिसिपल बन पाएगा। यंगटियान शेन से कहता है, शेन इस काम को बहुत सही तरह से करना। ये सुनकर शेन बहुत खुश हो जाता है और कहता है, बिल्कुल मैं ध्यान रखूंगा। यहाँ से सीन शिफ्ट होता है। शेन उस जगह पहुंचता है जहाँ पर नॉर्मली एग्जाम लिया जाता है। अब तक यहाँ पर एग्जाम यंगटियान और लियोन ने लिए हैं। यंगटियान तो हमेशा यहाँ पर केवल कविताएं करता रहता है और फिर जब लियोन की बारी होती है तो लियोन केवल क्वेश्चन पूछता है। अब शेन की बारी आई है। शेन सोचने लगता है, मुझे क्या करना चाहिए। ये सोचते हुए शेन उन सारे लोगों के पास में जाता है और उन सबसे कहता है, इस बार रैंकिंग का काम मुझे दिया गया है, प्लीज़ सब लोग मेरे साथ में कोऑपरेट करें। आज मैं आप सभी का एक टेस्ट लूंगा, जो इस टेस्ट में पास हो पाएगा उसको बहुआ रैंकिंग के अंदर शामिल किया जाएगा। ये कहते हुए शेन उन सारे लोगों के सामने खड़ा जाता है। उनमें से एक कहता है, पूछिए क्या क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं। शेन कहता है, आज कोई क्वेश्चन नहीं पूछना, आज एक रिक्वायरमेंट है, जिसके पास भी वो रिक्वायरमेंट कंप्लीट हो जाएगी वो इस रैंकिंग में ऐड होएगा।
इस रिक्वायरमेंट में आपको कई सारे टेस्ट करने होंगे। मैं अपने अकॉर्डिंग आप सभी के टेस्ट लूँगा। जैसे जैसे आप उन टेस्ट को पास करते जाएंगे आपको इस सेक्ट के अंदर एडमिशन मिलता जाएगा। ये सब कुछ 50 साल तक चलेगा, इसलिए आप सभी को अपनी लाइफ के अगले 50 साल यहीं पे देने हैं। जैसे जैसे आप पास होते जाएंगे सेक्ट के अंदर ऐड होते जाएंगे, जो रह जाएंगे वो रह गए। ये सुनकर वो सारे कल्टिवेटर बहुत खुश हो जाते हैं। वो कहते हैं ये रिक्वायरमेंट तो काफ़ी ज़्यादा अलग सी है। आज से पहले फ्लावर गॉडेस के किसी और डिसिपल ने इस तरह की रिक्वायरमेंट या इस तरह का क्वेश्चन नहीं दिया। अब हमारे पास में बहुत सारे मौके हैं इस सेक्ट के अंदर ऐड होने के। इसके बाद में शेन उन सभी को वहाँ जाने का इशारा करता है। वो सारे लोग वहाँ चले जाते हैं। यहाँ पर शेन का ओरिजिनल प्लान क्या है ये बिल्कुल बताया नहीं जाता है। शेन कहता है जैसे जैसे टाइम बीतता जाएगा मेरे को पता चल जाएगा इनमें से कौन है जो कि असल में इस सेट को ज्वाइन करने के काबिल है। इसके बाद में हम एक दूसरी का सीन देखते हैं। यहाँ पर फ्लावर गॉडेस, येंगटियान, सिया और लियोन चारों के चारों है। ये एक पेड़ के ऊपर बैठे हुए हैं और ये यहाँ से शेन ने भी जो कुछ भी किया वो सब कुछ देख सुन रहे हैं। फ्लावर गॉडेस ये सब देखकर अपने सारे डिस्पल से कहती है अब हमारा काफ़ी सारा काम कम होने वाला है, जिससे फ्यूचर में हमारा काफ़ी सारा टाइम भी बचेगा। फ्लावर गॉडेस ने अभी क्या कहा लियोन को ये बिल्कुल समझ नहीं आता है। वो अलग ही मतलब ले जाता है। वो कहता है आप क्या कह रही हैं, कहीं आप ऐसा तो नहीं सोच रही कि आप खुद को रिटायर्ड कर रही हैं और आप अपनी जगह सिया को या फिर किसी और को देना चाहती हैं। फ्लावर गॉडेस कहती है नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं शेन के बारे में बात कर रही थी। शेन ने अभी जो ये मूव किया है और इन सारे लोगों के सामने जो एक कंडीशन रखी है, इससे हमारा काफ़ी सारा काम कम हो जाएगा। कल्टीवेटर्स को अब हमें खुद से सिलेक्ट नहीं करना पड़ेगा। ये सुनकर लियोन कहता है अब आप कह रही हैं तो ऐसा होगा ही, इस सबसे हमारा काम भी काफ़ी कम हो जाएगा। जेंगटियन कहता है हाँ तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, मेरे को अपना काफ़ी सारा टाइम ये सोचने में लगाना पड़ता है कि मेरे को इन सबसे क्या पूछना चाहिए जिससे मुझे समझ में आ जाए कि कौन कौन काबिल है। अब मुझे ये सारा टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा। तभी फ्लावर गॉडेस कहती है तुम सब अपनी बातें कंटिन्यू करो, मुझे शेन से कुछ जरूरी बात करनी है। ये कहते फ्लावर गॉडेस कोई स्किल यूज करके वहां से गायब हो जाती है। इसके बाद में फ्लावर गॉडेस सीधे शेन के पास में पूछती है और शेन से कहती है मुझे समझ में आ गया है तुम क्या कर रहे हो। तुमने अभी जो किया है उससे तुमने प्रूफ कर दिया है तुम एक शानदार कल्टिवेटर, एक डेसिपल होने के साथ साथ तुम्हारा दिमाग भी काफ़ी तेज चलता है, लेकिन अभी भी कुछ चीज़ें हैं जो कि तुम्हारे अंदर सुधार करनी जरूरी है, क्योंकि मैं हमेशा यहाँ पर नहीं रहूँगी, मैं हमेशा तुम्हें प्रोटेक्ट नहीं कर सकती हूँ। तुम्हें खुद को जल्दी जल्दी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाना होगा। शिन कहता है मास्टर आप क्या कहना चाहती हैं, मुझे क्या करना चाहिए? फ्लावर गॉडेस कहती है सेल्फ सेक्यूशन। तुम्हारे सबसे एल्डेस्ट ब्रदर जेंगटियान, उसका cultivation का रास्ता बिल्कुल अलग है। सेकंड ब्रदर, उसका तो cultivation में ज़्यादा ध्यान भी नहीं है। उसके बाद में बचती है सिया, जिसकी एज काफ़ी ज़्यादा कम है। अब बचे तुम, जो कि इस सब के लिए बिल्कुल परफेक्ट हो। तुम्हारे अंदर बहुत ज़्यादा पावर है, तुम मेरे मेंटल को एक्सेप्ट कर सकते हो।
यहाँ पे मेंटल का मतलब है फ्लावर गॉडेस का स्टाफ। फ्लावर गॉडेस शायद से यही स्टाफ शेन को देना चाहती है। जब शेन फ्लावर गॉडेस से सुनता है तो फ्लावर गॉडेस से कहता है, मैं इसे ले तो सकता हूँ, लेकिन मैं नॉर्मली स्वॉर्ड का यूज़ करता हूँ। मैं एक स्वॉर्ड मैन हूँ, मैं किस तरह से आपसे मेंटल ले सकता हूँ? फ्लावर गॉडेस कहती है, तुम इसकी फिक्र मत करो, मैं तुम्हें ऐसी कोई भी चीज़ नहीं दूंगी जो कि तुम्हें सूट ना करती हो और जिससे तुम्हें नुकसान होता हो। और रही बात तुम्हारे स्वॉर्ड स्किल्स की, तुम उस पर अटैक करो, मुझे दिखाओ तुम्हारे स्वॉर्ड स्किल्स के अंदर कितना सुधार आया है। ये सुनते ही शेन अपनी तलवार निकाल लेता है और फिर फ्लावर गॉडेस से कहता है, मास्टर तैयार हो जाइए, मेरी पावर पिछले बार से काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, मुझे एक सीक्रेट आर्ट भी आता है। ये कहते हुए शेन फ्लावर गॉडेस के ऊपर अपनी तलवार से एक जोर से अटैक करता है, लेकिन फ्लावर गॉडेस बड़ी आसानी से शेन के स्ट्राइक को डॉज कर लेती है। इसके बाद में शेन अपने हाथ से देखता है, शेन के हाथ में उसकी तलवार है ही नहीं। शेन कहता है, ये क्या हुआ, अभी तो तलवार मेरे हाथ में ही थी, ये कहाँ गई? शेन पीछे मुड़ देखता है, फ्लावर गॉडेस उसके पीछे खड़ी है और उसके हाथ में शेन की तलवार है। फ्लावर गॉडेस शेन से कहती है, तुम अभी कह रहे थे तुम एक स्वॉर्डमैन हो, कैसे स्वॉर्डमैन हो तुम जो अपनी तलवार को भी नहीं संभाल पा रहा? तभी शेन जोर से उछलता है और अपने सेकंड वेपन अपने बो को भी बाहर निकाल लेता है और फिर कहता है, ऐसा दोबारा नहीं होगा। ये कहते हुए शेन एक एरो फ्लावर गॉडेस की तरफ फायर करने लगता है। वो सामने तरफ देखता है, फ्लावर गॉडेस सामने से गायब हो चुकी है। इससे पहले कि शेन को समझ आता, फ्लावर गॉडेस पूरी तरह से भागकर शेन के पीछे जाती है और शेन के हाथ में से उसके बोर एरो ले लेती है। इससे शेन बहुत चौंक जाता है। शेन सोचता है, ये क्या हुआ, इन्होंने तो मेरे बोर एरो भी ले लिए। तभी फ्लावर गॉडेस शेन के ऊपर एक अटैक करती है। वो शेन की पीठ के ऊपर एक जोर से लात मारती है। ये लात पड़ते ही शेन सीधे जाकर कुछ पेड़ों से टकरा देता है, उन पेड़ों को तोड़ देता है। फिर शेन सोचने लगता है, मेरे पास से मेरी तलवार और मेरा बो दोनों दोनों जा चुके हैं, अब तो मैं कोई स्किल भी यूज़ नहीं कर सकता हूँ, मेरी सारी स्किल लगभग बेकार हो चुकी है। फिर शेन फ्लावर गॉडेस से पूछता है, मास्टर आप करना क्या चाहती है, क्या मुझे टेलीकाइनेसिस जैसी कोई स्किल सिखाना चाहती हैं? फ्लावर गॉडेस कहती है, ये तो बहुत छोटी स्किल है, मैं तुम्हें ये नहीं सिखाना चाहती, मैं तुम्हें सिखाना चाहती हूँ ये। ये कहते हुए फ्लावर गॉडेस एक सेकंड पहले शेन के सामने खड़ी होती है और फिर पलक झपकते ही शेन के सामने से गायब हो जाती है और शेन के पीछे पहुंच जाती है। शेन समझ जाता है अब क्या होने वाला है। शेन कहता है, फिर से नहीं। शेन इतना कहता ही है कि तभी फ्लावर गॉडेस की एक और लात सीधे शेन की पीठ पे पड़ती है। इस बार शेन उछल के जाके कुछ पत्थरों से टकरा जाता है। फ्लावर गॉडेस शेन से पूछती है, क्या तुम्हें दिखाई दे रहा है मैं किस तरह से भाग रही हूँ, मेरी मूवमेंट को तुम देख पा रहे हो? शेन कहता है, नहीं मास्टर, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। फ्लावर गॉडेस कहती है, तो फिर अब दोबारा से देखो। ये कहते हुए फ्लावर गॉडेस के मुंह के ऊपर एक इविल सी स्माइल होती है और शेन की आंखों में डर होता है। शेन समझ जाता है अब आगे क्या होने वाला है। इसके बाद में फ्लावर गॉडेस शेन के ऊपर अटैक करने लगती है और फिर बहुत सारे अटैक करती है। फ्लावर गॉडेस इन्हीं रातों में शेन को वो पूरा जंगल घुमा देती है। और यहीं पर इस सीरीज का ये एपिसोड खत्म होता है। Thank you for watching.